उत्तरपरदेश की बाकी बच्ची सीटों के लिए ही आज वीजेपी की कोर कमेटी की फिर से बैठक होगी और साथ ही संजे निशाद के साथ की बैठक संभो मानी जा रही है और अनुपिरिया पर्टेल के साथ भी बैठक हो सकती है असी जानकारी भी सामने आ रही है दोनों दलों के साथ ही गड़बंधन की सीट शेरिंग पर ही बात होगी और संजे निशाद नहीं एलान किया है कि उनकी पार्टी 15 सीटों पर ही चुनाव लड़ेगी और निशाद पार्टी के अधियाकसर संजे निशाद आज दिल्ली आ रहे हैं जहां उनकी केंदरिया ग्र चुनाव लड़ेगी निशाद पार्टी किन सीटों पर चुनाव लड़ेगी इसके बारे में निड़ने सोमवार को यानि की आज दिल्ली में ही बिजेपी के शिर्ष नेताओं के साथ चर्चा के दोरांग किया जाएगा और इससे पहले रविबार को गोवा बिजेपी कोर गुरुप की बैठक बिजेपी मुख्याले में हुई और बैठक में ही अमित शाओ और जेपी निड़ा गोवा के मुख्यमंतरी परमोत सावंत के अलावा अन्य नेता मौजूद रहे और गोवा के बाद उत्राखंड कोर गुरुप की भी बैठक बिजेपी मुख्याले में जिसमें अमित्शा, मुखी मंत्री पुषकर सिंधामी, परलाजोशी, दुशेंद कोतम, लोकेट चटरजी, रेखा वर्मा परदेश अधियाक्ष, मदनल कोशिक शामिल रहे आपको बता दें कि ग्रह मंत्री अमित्शा, 30 जन्वरी के बाद उत्तर परदेश में रैली करेंगे और इस दोरान वे हर जिले में ही जाएंगे और पूरे उत्तर परदेश का दोरा करेंगे पार्टी को फिर से उत्तर परदेश में सत्ता पर बैटने के लिए ही फिर से मैदान में उतर रही है और पहले चरण के बाद ही BJP के एक बड़े नेता ने दावा किया है कि 300 पार होगी इस बार BJP और पहले और दूसरे चरण के माहौल से कहा जा सकता है कि BJP फिर से ही 300 पार सीट जीतने पर जा रही है और पहले और दूसरे चरण में ही BJP पहली बार की तरह ही अभी तक घोशित शीट में ही 83 सीट से फिर से जीतेगी और विसी कि पार्टी ओल इंडिया मजलिस ए अतेहाल दूल मुसल्मान उत्तर परदेश के ही चुनाओं के लिए अपने उमिद्वारों की पहली सूची जारी कर दी है और यह सूची आपको बता दे कि पार्टी के ही परदेश अध्याग शौकत अली नहीं जारी की है पहली सूची में ही इन 9 सीटों के उमिद्वारों के नाम है और इनमें से ही 8 सीटों पर 10 फरवरी को पहले चरण में ही मद्दान होना है और एक सीट पर ही 14 फरवरी को दूसरी चरण में वोटिंग होगी आपको बता दे कि ओवेसी की और से भी जारी इसको लेकर गाजियाबाद की लोनी सीट पर ही डॉक्टर महताब उसके उमिदवार होंगे और हापुर की गड़ मुकेत्विय सीट पर भी फुरकान चौधरी और धोलाना सीट पर ही हाजी आरिफ को ही उमिदवार बनाये गया है मेरट की सीवाल खास सीट से ही रफद खान और सरधरा सीट से ही जिशान आलम और किठोरे सीट से ही तसलीम अहमद चुनाओ लड़ेंगे वही सहारनपूर जिले की बेहड सीट से ही अहमद और सहारनपूर देहाद सीट से ही मरगूब हसन उमिदवार होंगे बरेली जिले की ही बरेली सीट पर शाहिन रजा खान ने भी उमिदवार बनाया गया है और आपको ये भी बता दे कि उत्तर परदेश के विधान सभा चुनाओ में अकेले चुनाव मैदान में है और उसने ही परदेश के 100 सीटों पर ही उमिद्वार उतारने की खुशना की है इस पार्टी ने ही 2017 का चुनाव 38 सीटों पर लड़ा है लेकिन 37 सीटों पर उसकी जमानत जब्त हो गई है M.I.M. को ही इस चुनाव में 0.24 फिस्दी वोट मिले थे और यूपी के ही इसी साल हो रहे चुनाव के लिए M.I.M. ने ही पहले उमपरकाश राजबर की पार्टी से समझोता किया था लेकिन बाद में ही राजबर में ही समादवादी पार्टी से समझोता कर दिया इसके बाद से ही M.I.M. U.P. की राजब्ती में अकिले पढ़ गई है गोवा विधान सबाग चुनाव में शिवसेना और N.C.P. के एकसाथ चुनाव लड़ने की खबर मिल रही है जानकारी के मताबिक ही 18 तारिक को ही सीट शेरिंग पर ही चर्चा की जाएगी और गोवा में ही शिवसेना और 10 से 15 सीटों पर ही चुनाव लड़ सकती है आपको बता दे कि N.C.P. के ही वरिस्ट निता अप्रुपुल पर टेल 18 जनवरी को गोवा में सीट शेरिंग को लेकर ही चर्चा करेंगे उसके बाद कोन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा ये साफ हो जाएगा और वही गोवा में ही कॉंग्रेस के अकेले ही चुनाव लड़ने की जानकारी मिल रही है और वही शिवसेना के नेता संजे राउत ने T.M.C. और आम आदमी पार्टी पर बड़ा हमला बोल दिया है उन्होंने T.M.C. को निशाने पर लेते हुए कहा कि गोवा में ही T.M.C. अपने आप में ही मुख्यमेंतरी बन गई है और गोरकपुर में भी आपको बता दे कि गोरतलब है महरास्ट में ही तीन पार्टीयों की सरकार है राउत ने कहा कि महरास्ट में हम N.C.P. और कॉंगरस के साथ ही सरकार में हैं लेकिन अभी गोवा में ही कॉंगरस के साथ सीटों का बटवारा नहीं हुआ है तो उनकी भी कुछ मजबूरिया होंगी हमारी भी कुछ मजबूरिया होंगी राउत ने आगे कहा कि हमारे उमिदवारों की सूची तयारे हम चुनाओ लड़ेंगे 18 जन्वरी को और इस पर चर्चा होगी और उसके बाद ही हम उमिदवारों की सूची की घूशना करेंगे राउत ने दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद के जरिवाल पर भी निशाना साते हुए कहा कि दिल्ली में कोविट के मामले लगतार बढ़ रहे हैं लेकिन उसको छोड़ मुख्य मंतरी गोवा में भी जी हैं और दरसल आपको बता दे कि इस समय ही दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद के जरिवाल गोवा के दोरे पर हैं और वहां डोर टो डोर पर चार कर रहे हैं